हेलो एवरीबॉडी, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे यूपी police constable vacancy 2021 की। देखिए दोस्तों, इसमें जो नई vacancy आने वाली है, टोटल पोस्ट की संख्या बताई जा रही है पच्चीस हज़ार के आसपास vacancy आने वाली है। देखिए इस वीडियो में हम बताएंगे अप्लाई कब से होगा, अप्लाई करने का डेट यानी vacancy कब तक आ सकता है, नोटिफिकेशन कब तक आपको देखने को मिल सकता है। देखिए बहुत सारे छात्र का यह सवाल रहता है कि उम्र में कितनी छूट मिलेगी, ठीक है, एज बताइए तो वो भी बताएंगे। सिलेबस ऑफिशियली क्या है, इस बार क्या पूछा जाएगा, कितने नंबर का पूछा जाएगा वो भी हम बताएंगे इस वीडियो में। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर कटअप कितना गया था दोस्तों, ताकि इस साल आपका तैयारी उस अनुसार हो सके, वो भी बताएंगे। ठीक है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले ये खबर कहाँ से आ रही है। देखिए हालांकि हमने दोस्तों दो महीने पहले करीब एक वीडियो बनाया था और बताया था कि जो vacancy है दोस्तों बावन हज़ार प्लस vacancy आने वाली है, लेकिन बहुत सारे छात्र ये हमसे कह रहे थे कि सर आपने ये फेक न्यूज़ फैलाया है। देखिए आज स्पष्ट हो गया कि दोस्तों जो vacancy है आने वाली है, हालांकि मंथ इधर उधर हो सकता है। देखिए ये जो चर्चा चल चल रही है दोस्तों vacancy की, आज का खबर है दोस्तों पच्चीस हज़ार सिपाहियों की भर्ती के लिए बोर्ड ने भेजा है प्रस्ताव। देखिए डीजीपी मुख्यालय ने पच्चीस हज़ार सिपाही पद vacancy के लिए दोस्तों जो प्रोन्नति बोर्ड है उत्तर प्रदेश का, उस पर प्रस्ताव भेजा गया है कि ये vacancy जल्द से जल्द कराई जाए। पूरा नोटिफिकेशन समाचार पत्र के माध्यम से यहाँ पर दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं वीडियो को पॉज करके। ठीक है, तो यहाँ से ये चर्चा सुल चालू हुई है। ठीक है, देखिए हालांकि हमने दो महीने पहले ही बता दिया कि, कि इलेक्शन है यूपी में अगले साल और उससे पहले vacancy आपको देखने को मिलेगी, यह बात हंड्रेड परसेंट सच हो रही है। ठीक है, चलिए खैर इस बात को छोड़ते हैं। देखिए नीचे आते हैं दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट एज लिमिट क्या मांगेगा, एज लिमिट में अगर छूट मिलेगा कि तो कितना छूट मिलेगा, इस सब पर हम डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि इस पर बहुत सारे छात्रों का कैरियर निर्भर करता है कि एज किसी का ज़्यादा है किसी का कम है, उस पर डिस्कस कर लेते हैं। उसके बाद डिस्कस करेंगे syllabus क्या है दोस्तों, तभी से अभी से आपको तैयारी करनी है उस अनुसार, मतलब कहने का मेरा मतलब क्या है कि syllabus के अनुसार आपको लग जाना है अभी से पढ़ाई में। ठीक है, देखिए सबसे पहले एज लिमिट अठारह से तेईस साल, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, मेल कैंडिडेट का जो जनरल कैंडिडेट है उनका अठारह से तेईस साल एज मांगता है। ठीक है, देखिए ये जो दोस्तों एज मांगेगा मेल कैंडिडेट का शुड भी कंप्लीट हो जाना चाहिए अठारह साल मिनिमम, नोटिफिकेशन जब आएगा उस डेट से। एग्जाम्पल के तौर पर समझिएगा, अगर मान के चलिए एक जनवरी को आपको दोस्तों नोटिफिकेशन देखने को मिलता है तो उससे पहले दोस्तों आपका अठारह साल और ज़्यादा से ज़्यादा तेईस साल कंप्लीट हो जाना चाहिए। ठीक है, देखिए हालांकि दोस्तों देखिए यहाँ पर ओबीसी, एससी और एसटी कैंडिडेट है उनका अठारह से अट्ठाईस साल एज है, यानी पाँच साल ज़्यादा है, छूट मिल सकती है पाँच साल का दोस्तों जनरल्स के अलावा। ठीक है, देखिए ये हालांकि ऑफिशियल नहीं है दोस्तों, हालांकि हो सकता है कोरोना के कारण आपका जो दो साल बर्बाद हुआ है, न्यू vacancy देखने को नहीं मिला है, उसके कारण जो जनरल कैंडिडेट है उनको भी एज में दो साल की छूट मिल सकती है, इससे भी इग्नोर नहीं किया जा सकता है। तो जो जनरल कैंडिडेट है हो सकता है आपका जो एज है दोस्तों अठारह से तेईस साल के जगह पर अठारह से पच्चीस साल हो जाए, ठीक है। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। बाकी जो कैटेगरी है अठारह से अट्ठाईस साल मिल सकता है, ठीक है। तो इतना एज है, ठीक है। फीमेल कैंडिडेट का कितना हो सकता है जनरल का, अठारह से छब्बीस साल हो सकता है, ठीक है। देखिए दोस्तों, और अदर जो कैंडिडेट है फीमेल में दोस्तों उनका अठारह से इकतीस साल। स्पष्ट भाषा में यहाँ पर समझते हैं दोस्तों, अगर जनरल कैंडिडेट हैं और मेल है अठारह से तेईस साल है, हो सकता है इस साल पच्चीस कर दिया जाए, दो साल की छूट दे दिया जाए। फीमेल का दोस्तों अठारह से छब्बीस है, हो सकता है इनको भी छूट मिल जाए जनरल कैंडिडेट में। ओबीसी एससी एसटी कैंडिडेट का कितना छूट है दोस्तों, अठारह से अट्ठाईस साल है, यानी अठारह से अट्ठाईस साल है, पाँच साल का इसमें छूट मिलता है, आपको पता है। और दोस्तों फीमेल में पाँच साल का भी मिलता है, अठारह से इकतीस साल है। ये तो दोस्तों एज हो गया। हालांकि ऑफिशियल नोटिफिकेशन का आपको वेट करना है, हालांकि हमने दोस्तों आपको बता दिया, ठीक है। देखिए दोस्तों इस बार दोस्तों जो एग्जाम होगा ऑनलाइन होगा। ऑनलाइन होने का मतलब जो नॉर्मलाइजेशन है दोस्तों उस पर उससे कट ऑफ पर आपका इफेक्ट करेगा। मैं आगे बताऊंगा प्रीवियस ईयर का कट ऑफ कितना गया था, मैं यहीं पे बता देता हूं, ठीक है। उसके बाद syllabus पर डिस्कस करेंगे। और दोस्तों vacancy सबसे इंपॉर्टेंट कि जो vacancy है दोस्तों कब आपको देखने को मिलेगा, कब से अप्लाई होगा वो बताएंगे हम। सबसे पहले दोस्तों जो लास्ट ईयर का जो कट ऑफ गया था वो हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए जो कट ऑफ गया था दोस्तों जनरल कैंडिडेट की बात करें तो एक सौ पचासी गया था, ठीक है, एक सौ पचासी। आपको पता है कि कितने नंबर का एग्जाम होता है, तीन सौ नंबर का एग्जाम हुआ था लास्ट ईयर, उसमें एक सौ पचासी दोस्तों आपका मेल जो जनरल कैंडिडेट है उनका गया था। ओबीसी की अगर बात करें दोस्तों एक सौ बहत्तर यानी वन सेवेंटी टू गया था। एससी की बात करें एक सौ पैंतालीस गया था दोस्तों। और एसटी कैंडिडेट की अगर बात करें कितना गया था कट ऑफ, एक सौ उन्नीस देखने को मिला था। इस साल कितना जाएगा मैं आगे डिस्कस करूंगा। और नॉर्मलाइजेशन के बाद भी कट ऑफ इफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों जिस अनुसार से जिस शिफ्ट में प्रश्न पूछे जाएंगे, कहने का मतलब है जिस शिफ्ट में मान के चलिए हार्ड है उसका ज़्यादा मार्क्स बढ़ेगा, मतलब कहने का मतलब है आपको मान के चलिए हार्ड प्रश्न पूछे जाते हैं तो आपका ज़्यादा मार्क्स देखने को मिलेगा नॉर्मलाइजेशन में, ठीक है। चलिए नीचे आते हैं दोस्तों, अब बात कर लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या बात कर लेते हैं। देखिए ये vacancy के बारे में आपने देख लिया कि देखिए अप्लाई का डेट पर डिस्कस कर लेते हैं, आपका अप्लाई कब होगा। आपको पता है कि अगले साल दोस्तों अप्रैल महीने में, हो सकता है अप्रैल या मई में यूपी में इलेक्शन है, उससे पहले दोस्तों आचार संहिता लग जाता है, तो कोई नया vacancy देखने को नहीं मिलेगा, कोई नया काम नहीं होगा आचार संहिता लगने पर। तो उससे पहले दोस्तों अप्रैल से पहले ये vacancy देखने को आपको मिल जाएगी। तो अप्रैल से पहले सवाल उठता है कि कब, देखिए इस साल के दोस्तों अंत में नवंबर से लेकर दोस्तों जैन तक आपको vacancy देखने को मिलेगी। हालांकि दोस्तों अभी चल रहा है सितंबर, ठीक है, तो अभी कितना समय है, सितंबर मान के चलिए पूरा है, अक्टूबर नवंबर, मान ले तीन से चार महीने दोस्तों अब आपके पास समय है अभी नोटिफिकेशन देखने में, ठीक है। तो उतना समय में आपको फोकस करना है स्टडी पर, पढ़ाई पर। तो अप्लाई करने का डेट हमने बता दिया दोस्तों, नवंबर से लेकर दिसंबर या जनवरी तक देखने को आपको मिलेगा। तीन महीने के अंदर, ये तीन महीने है, इसके ही अंदर आपको देखने को हंड्रेड परसेंट मिलेगा। एज में छूट की जैसे हमने बताया कि दो साल हो सकता है जनरल कैंडिडेट का और पाँच साल दोस्तों OBC S C S T candidate का देखने को मिल सकता है, ठीक है। वेट फॉर ऑफिशियल नोटिफिकेशन। देखिए दोस्तों अब बात करते हैं सबसे पहले सिलेबस भी। सिलेबस क्या है, देखिए 300 नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा, दो घंटे का समय मिलता है। जीके से कितना प्रश्न पूछा जाता है सबसे इंपॉर्टेंट है, देखिए जीके से 38 प्रश्न पूछे जाएंगे, एक प्रश्न दो नंबर का होगा, यानी कितना हो जाएगा छिहत्तर नंबर का, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आपको मैथ पूछा जाएगा, मैथ कितना नंबर का पूछा जाएगा, 38 का, एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है, यानी छिहत्तर नंबर का हो गया, ठीक है। इसके अलावा क्या पूछा जाएगा, रीजनिंग पूछा जाएगा, 37 प्रश्न पूछे जाएंगे, एक क्वेश्चन दो नंबर का, यानी 74 हो गया। और दोस्तों हिंदी पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा हिंदी, हिंदी से 37 प्रश्न पूछा जाएगा, एक दो नंबर का होगा, यानी 74, यानी टोटल आपके 300 नंबर का प्रश्न हो गए। उसमें से आपको कितना लाना है, देखिए दोस्तों पिछला साल का आपने हमने बता दिया आपका कटअप कितना गया था। अगर आप अनरिजर्व है, इस साल दोस्तों ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट भी जोड़ गए हैं, ध्यान रखिएगा, उस टाइम vacancy के समय ये कैटेगरी नहीं थी, तो दोनों के लिए मैं बता रहा हूँ एक सौ दोस्तों नब्बे से लेके दो सौ दस आपको लाने की कोशिश करना है, तभी आपका SAFE SCORE है। आप प्रैक्टिस अभी से ले लीजिए सेट, आप प्रैक्टिस मारिए सेट को और बताइए कि आपका कितना मार्क्स आ रहा है कमेंट के माध्यम से, ठीक है। देखिए अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो मेल कैंडिडेट की मैं बात कर रहा हूँ ओनली, ठीक है, तो आपका कोशिश करना है 180 से लेकर 200 मार्क्स लाने की, तभी आपका सिलेक्शन हो सकता है। ये भी फाइनल नहीं है, डिपेंड करता है एग्जाम के लेवल पर, ठीक है। और अगर आप एससी कैंडिडेट है तो आपको कोशिश करना है 150 से 160 या 165 नंबर लाने का, ठीक है। देखिए और एसटी कैंडिडेट की बात करें तो अगर आपका कितना लाना है दोस्तों, आपको 120 से 140 के बीच आपको मार्क्स लाना है, ठीक है, इतना आपको कोशिश करना है। तो ये हो गया दोस्तों देखिए सिलेबस के बारे में। अब देखिए निगेटिव मार्किंग होगा कि नहीं होगा, देखिए निगेटिव मार्किंग बिल्कुल होगा दोस्तों। अब कितना होगा, 0.25 होगा या 0.5 होगा, एग्जाम का जो नोटिफिकेशन आएगा उस पर डिपेंड करता है, उस टाइम आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। रनिंग कितना होता है, देखिए रनिंग होता है 4.8 किलोमीटर यानी 4800 मीटर दोस्तों, ठीक है। और समय मिलता है 25 मिनट का, मेल कैंडिडेट की मैं बात कर रहा हूँ। फीमेल का रनिंग कितना होता है दोस्तों, 2.4 किलोमीटर यानी 2400 मीटर होता है, ठीक है। और समय मिलता है 14 मिनट का फीमेल कैंडिडेट का, मेल और फीमेल का बता दिया मैंने, ठीक है। हाइट को डिस्कस कर लेते हैं कि हाइट कितना होता है और कुछ अहम बातें हम दोस्तों डिस्कस करेंगे vacancy से रिलेटिव, ठीक है, और पोस्ट से रिलेटिव। देखिए यहाँ पर दोस्तों देखिए हाइट से पहले मैं बता दूं जो टोटल पोस्ट है दोस्तों ये संख्या बढ़ सकता है, ये मिनिमम संख्या है दोस्तों। देखिए पच्चीस हज़ार है ना, तो ये ज़्यादा हो सकता है, ये मिनिमम पोस्ट है। नोटिफिकेशन में दोस्तों देखिएगा आपका संख्या बढ़ा हुआ नजर आएगा, तीस हज़ार से लेकर चालीस पचास हज़ार तक भी हो सकता है, ठीक है।
तो पोस्ट घट घट भी सकता है, ये भी इग्नोर नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो लेकिन घटने का बहुत कम चांस है, बढ़ेगा ही बढ़ेगा। देखिए हाइट की बात करें, अगर आप मेल कैंडिडेट हैं, मैं पहले मेल का बता रहा हूँ हाइट का। देखिए जनरल कैंडिडेट, ठीक है, E W S candidate, O B C candidate और दोस्तों एस सी कैंडिडेट, तो एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर आपका हाइट होना चाहिए। एस टी कैंडिडेट का हाइट में कम मांगता है दोस्तों, कितना होना चाहिए, 160 सेंटीमीटर, ध्यान रखिएगा सी एम। ये मैंने बता दिया मेल का, ठीक है। फीमेल का भी बताऊंगा। देखिए फीमेल का हाइट अगर हम बात करें दोस्तों जनरल, ठीक है, ई डब्ल्यू एस, ओ बी सी और दोस्तों एस सी कैंडिडेट का फीमेल का एक सौ बावन सेंटीमीटर मांगता है और एस टी कैंडिडेट का मांगता है एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए दोस्तों। आप अपना नपवा लीजिएगा आपका हाइट कितना है। चेस्ट की बात करें ओनली मेल का मांगता है दोस्तों, ठीक है। अगर आप एस टी कैंडिडेट हैं तो आपका सतहत्तर मिनिमम, ठीक है, और फुला के एक्सपेंड करके बेरासी होना चाहिए। और जो बाकी कैंडिडेट है, ठीक है, जैसे कि जनरल हो गया, ओबीसी हो गया, ईडब्ल्यूएस हो गया, ठीक है, और एससी हो गया, इनका हाइट कितना होना चाहिए दोस्तों, मतलब चेस्ट कितना होना चाहिए, 79 से 84, ध्यान रखिएगा मिनिमम 79 फुलाकर 84। तो यह सारा कुछ हमने दोस्तों एक ही वीडियो में बता दिया। आगे आने वाले वीडियो में दोस्तों बताऊंगा बेस्ट बुक आपका कौन सा है, किस बुक से आपको तैयारी करनी है, प्रीवियस ईयर कटअप जैसे कि हमने बता ही दिया दोस्तों, ठीक है, सारा कुछ बता दिया। यहाँ पर पच्चीस हज़ार जो सिपाही भर्ती होने वाला है उसका प्रस्ताव ऑलरेडी भेजा जा चुका है दोस्तों, ठीक है। हालांकि नीचे यहाँ पर जानकारी दी गई है, आप पढ़ सकते हैं पूरा वीडियो को रोक के, ठीक है। अगले साल ये पिछला vacancy के बारे में कुछ दिया गया है। देखिए इलेक्शन से पहले दोस्तों आपको डेफिनेटली ये दोस्तों देखने को मिलेगा कि आपका जो vacancy का नोटिफिकेशन है दोस्तों आपको मिल जाएगा। जैसे कि हमने बताया दोस्तों नवंबर या जनवरी, ठीक है, इसके बीच में मिलेगा, क्योंकि अगले साल जो इलेक्शन शुरू होने वाला है उससे पहले सरकार, हर सरकार ये करती है कि छात्रों को दोस्तों एक नया vacancy दे देती है। हालांकि कब ये कंप्लीट होगा फाइनल, इसका मतलब कब तक आपका ज्वाइनिंग मिलेगा उस पर दोस्तों संशय बना हुआ है। कोर्ट कचहरी का चक्कर लगता है, नोटिफिकेशन मतलब जो एग्जाम होता है वो रद्द भी हो जाता है, धांधली वगैरह सारा कुछ होता है, आपको पता ही है। तो वो दोस्तों डिपेंड करता है सरकार की मंशा पर, बोर्ड की मंशा पर, कब कैसे और कहाँ ये सब करवाता है, ठीक है। धांधली जो होता है दोस्तों उसको कैसे रोकता है, ये सब आगे डिस्कस करने वाली बातें हैं। फिलहाल आपको यही बताना था कि दोस्तों जो vacancy है वो पच्चीस हज़ार पदों से ज़्यादा पर आने वाली है। दो महीने पहले ही हम दोस्तों वीडियो बनाए थे, तो बहुत सारे छात्र ये कह रहे थे सर ये फेक न्यूज़ है। देखिए फेक न्यूज़ कुछ नहीं होता, कोई हमें जब जानकारी है एक्सपीरियंस के साथ ही हम बोलते हैं। इससे दोस्तों मैं कहता हूँ हमारे चैनल को आप Subscribe करके बेल आइकन दबा दें। हम ऐसे ही दोस्तों वीडियो लाते रहते हैं, कोई भी गवर्नमेंट जॉब हो उससे रिलेटेड वीडियो पाने के लिए वीडियो पाने के लिए दोस्तों आप हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन दबाएं, वीडियो को लाइक कर दे। दोस्तों आप लाइक बहुत कम करते हैं, वीडियो को देखते हैं लाइक कम करते हैं, Subscribe भी कम करते हैं, तो लाइक जरूर करें, फ्रेंड्स के पास अपने शेयर भी करें। कोई अभी भी सवाल है दोस्तों, कोई सवाल पूछना है आपको तो कमेंट के माध्यम से आप पूछ लीजिएगा, ठीक है। सवाल पूछना तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, धन्यवाद।